हम एनके द्रिपाटी सर को बुलाना चाहँगा कि वाई और इस प्रोग्राम के बारे मुझे अपनी बात प्रक्राइब आज के इस कारिक्रम के मुख हैतिती प्रम आधर्णी उच्चु शिक्षा मंत्री श्री मुहन यादव जी मंच पर उपस्थित शिक्षा छेत्र के मुर्धन्य विभूतियां और सभी हमारे उपस्थित भाईयों बहनों कि मड़े हर्ष का विशह है कि इन दौर में नई शिक्षा नीति के संबंद में परिचर्चा और उसके अनुपालन के लिए एक अर्थ पूर्ण संबाद यहां पर किया जा रहा है कि अधिक व्यवधान में डालते हुए क्योंकि हमको सीधे विशह पर आना है मैं केवल इतना बताना चाहूंगा हमें इस बात का गर्म है कि मध्य प्रदेश उन अगणनी राज्यों में है जिन्होंने नई शिक्षा नीति को सरप्रतम इसी वर्ष सत्र से ही प्रारंब करने का निर्णे लिया है इसके लिए राज शर्षन और व्यक्तियत रूप से माननी उच्छ शिक्षा मंत्री जी इसके लिए सीधे सीधे इसके लिए हम उनके आभारी है अभी कुछी दिनों पहले भोपाल के एधिहासिक मिंटो हॉल में माननी राजिपाल महोदे ने एक सेमिन एक का तो ध्हटन किया था नई शिक्षा नीवहरा इप और और वह सेमिनार केवल रप्र आउपचारिक सेमिनार नहीं था उसमें चल्श को दोने 0 2 ने स्वयम वहाँ पर विस्तार से नई शिक्षा मीं नीती के बारे में अपने विचारों को इस्पस्ठ किया और अपने विचारों को सक्ष्ब करने के साथ सब्ड़ द्रफ कर थि राजीन गंधी के समय में आई हुई पुरानी शिक्षा dar, नीति जिसमें केवल शिक्षा के विस्तार की बात थी उसको हटा कर अब जो नई शिक्षा नीति आई है वर्तमान केंदरी सरकार के नेतित में उसमें गुणवत्ता प्रविशेश जोर दिया गया है शिक्षा से दोई लोग जुड़े रहते हैं या तो छात्र उसका भी विका सब लोग बताएंगे नई शिक्षा नीति में बच्चों के विकास के लिए छुटपन से लेके जब से वो तीन वर्ष का होता है वहां से लेके अंद तक उसके बारे में विचार किया गया है विशेश रूप से उच्छ शिक्षा में मैं इस कुली सिक्षा पर नहीं जाना चाहता उच्छ शिक्षा में जो फ्लेक्सिबिल्टी दी गई है एंट्री एक्जिट की जो च्वैस दी गई है क्रेडिट सिस्टम को कहीं भी ले जाकर उसको उसका शिक्षा के छेत्र में प्रयोग किया जा सकता है जिसकार से और्टल सब्जेक्ट के लिए एक बड़ा वि और उसका जितना ही अच्छा अनुपालन होगा उतना ही संभवता हम आगे बढ़ेंगे जहां तक इंडेक्स ग्रुप का प्रस्न है जो की आज यहां पर उपस्थित भी है हमारा हमेशा यह प्रयास रहता है कि हम सिक्षा की गुनवत्ता को बहुत उपर ले जाएं हमारा स् यह बने है के जहां फिलाहल नई सिक्षा नीती का कोई डूल नहीं है है हम जाएंगे पाविच्ण मैं इसको भी समावेस NT FREE और यू मनिटिकल शेत्र में और इंज चाहने बाद जाहेंगा। मंचा सीन आज के कार्टम के मुख़तिती हमारे प्रदेश के पूर जावान उच्छ सिफ्टा मंत्री आधर्णी मोहनियादो जी भाई साथ, मंचा सीन विक्रम पिशुद्याले के गुलपती परमाधर्णी अतलिश पांडे जी भाई साथ, और इंडेक्स ग्रुप के चेर्मेन सुरेज जुलोरिया जी भाई साथ, मंच में बिराजमान सभी आधिती महोद है, सभा में उपसित समस्थ सिफ्षाविद, सभी को मेरा नमश्कार, मैं धन्वाद बेना चाहूंगा स्वदेश, न्यूज ग्रुप को, जिसने इतना बढ़ मारत देश के सबसे नवचार जो हुआ है, नई सिक्षानीती 2020, उस पर एक कॉंक्लेब का कारक्रम रखा, इस कारक्रम के मार्ध्यम से हम निश्चित रूप से नई सिक्षानीती के बिंदूओं को या नई सिक्षानीती की गहराईयों को समझेंगे, और जो उसमें आने वाल की कच्षानाईयां हैं या उसकी जो अच्छाईयां हैं उनको विश्चत रूप से चर्चा करेंगे, अभी कुछ दिन पूर्व ही माननी उचिसिक्षा मंत्री महोदय के प्रयासों से मद्दूब